हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है गामा चैनल पर। आज मैं आपको पिछले पूरे हफ्ते के इंपॉर्टेंट एंड सेलेक्टेड क्वेश्चंस बताने जा रही हूँ। उनके आंसर्स एंड एक्सप्लेनेशंस देखने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो के नोट्स बनाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आप इजीली इसे हमारे telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं। सभी लिंक्स हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। So let's start. देखते हैं हफ्ते का पहला सवाल, इनमें से कौन श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बने हैं? The answer is A Ranil Wickremesinghe. Gotabaya Rajapaksa Sri Lanka के आउटगोइंग प्रेसिडेंट है, जिन्हें वहाँ की जनता ने टॉपल कर दिया है। गोपालवा श्रीलंका के पहले राष्ट्रपति थे। रानिल विक्रमसिंघ श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर हैं और मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस भी हैं। He is also the member of parliament from United National Party और अब वो श्रीलंका के एक्टिंग प्रेसिडेंट हैं। इससे पहले गोटाबाया राजपक्षा के छोटे भाई वहाँ के प्रधानमंत्री थे। पहले जनता ने उन्हें अस्वीकार किया और अब वहाँ के राष्ट्रपति को भी अस्वीकार कर दिया गया है। आप लोगों ने न्यूज़पेपर्स में पढ़ा होगा, देखा होगा किस प्रकार श्रीलंका की ने राष्ट्रपति भवन पे कब्जा जमा लिया है, उनके रूम्स में लोग बैठे हैं, उनके किचन में खाना खा रहे हैं। आम जनता ने उसे अपना घर बना लिया था। वो लोग सिर्फ यही चाहते थे कि राष्ट्रपति अपना रेजिग्नेशन दे और राष्ट्रपति भी रूट के जरिए वहाँ से भागने की फिराक में थे, पर नेवी के ऑफिसर्स ने उन्हें पकड़ लिया, फिर उनसे रेजिग्नेशन लिया गया and now finally he is gone to Maldives on 13 July 2022। जानते हैं श्रीलंका में ये सब क्यों हुआ, वहाँ पे क्राइसिस की सिचुएशन क्यों हुई? कहानी शुरू हुई थी कोविड पैंडमिक के समय से। श्रीलंका का काफ़ी हद तक रेवेन्यू डिपेंड करता है टूरिज्म पे, पर कोरोना के समय टूरिज्म बंद हो गया था और उसके बाद भी उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ा जितना वो एक्सपेक्ट कर रहे थे। इसकी वजह से वहाँ का रेवेन्यू धीरे-धीरे कम होता जा रहा था। सरकार पे भी ये आरोप है कि सरकार ने मिसमैनेजमेंट किया है इकॉनमी में, जिसकी वजह से इकोनॉमिक क्राइसिस आया है। सीवियर इन्फ्लेशन है, डेली ब्लैकआउट्स है, हर चीज़ की शॉर्टेज है like fuel, domestic gas, other essential items, medicine etcetera. Newspaper में आता है कि वहाँ लोग बच्चों को दिन में उठाते नहीं हैं ताकि उन्हें खाना नहीं खिलाना पड़े। इंडियन फिशरमैन्स जिन्हें वहाँ के नेवी ऑफिसर्स ने बहुत प्रताड़ित किया है, वो लोग वहाँ के ऑफिसर्स की हेल्प कर रहे हैं, उन्हें खाना पहुँचा रहे हैं। इंडिया अपनी तरफ से पूरी मदद कर रहा है और श्रीलंका की पूरी उम्मीद है I M F, that is International Monetary Fund से। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसने विंबलडन मेंस टाइटल 2022 का खिताब अपने नाम किया है? The answer is B Novak जोकोविच। Novak जोकोविच is from Serbia. ये उनका सेवेंथ विंबलडन मेंस टाइटल था और 21वां ग्रैंड स्लैम था। उन्होंने हराया है निक किर्गियोस को। ये टूर्नामेंट होता है All England lawn tennis and croquet club में, जो कि विंबलडन लंदन इंग्लैंड में है। विंबलडन इकलौता ऐसा ग्रैंड स्लैम टेनिस इवेंट है जो कि ग्रास कोर्ट पे होता है। इस इवेंट में जानते हैं दूसरे विनर्स कौन रहे हैं। विमेन सिंगल्स की विनर रही हैं ई रबैकिना। मेंस डबल्स के विनर्स हैं M Ebden and M Perkal. Women's doubles के विनर्स हैं K Siniakova and B Krejcikova. Mix doubles के विनर्स हैं D Krojek and N Skupski. Very difficult names. Next question, इनमें से किसने ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्री 2022 जीता है? The answer is D Charles Leclerc. ये इवेंट हो रहा था Red Bull Ring Spielberg Austria में। फरारी टीम के चार्ल्स लेक्लेर्क ने चैंपियनशिप जीती है मैक्स वर्स्टापेन को हरा करके। Max Verstappen is from Red Bulls और वो इस इवेंट में सेकंड आए हैं। वहीं सात बार के वर्ल्ड चैंपियन मर्सिडीज के Lewis Hamilton is on third rank. इससे पिछले हफ्ते हमने देखा था कि ब्रिटिश ग्रैंड प्री 2022 भी होस्ट हो चुका है और उसके विनर है Carlos Sainz.
डियर स्टूडेंट्स, अगर सभी एग्जाम रिलेटेड कंटेंट आप एक ही चैनल पर चाहते हो तो अभी इस चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर Exam Prep को आप हाई लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप और telegram channel का लिंक मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसे National High Speed Rail Corporation Limited that is N H S R C L के एम डी के रूप में अपॉइंट किया गया है? The answer is C Rajendra Prasad. इसके पहले जो एमडी थे ही वॉज सतीश अग्निहोत्री और उन पर करप्शन एलिगेशंस की वजह से उन्हें हटा दिया गया है and now Rajendra Prasad is going to be the MD of this institute. National High Speed Rail Corporation Limited Indian Railways की एक सब्सिडरी है। इसे 2016 में स्थापित किया गया था। इसका काम है to manage high speed rail corridor in India. ये एक स्पेशल पर्पस व्हीकल है, एक जॉइंट सेक्टर है जिसे Ministry of Railways, Government of India, Gujarat state government और महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट ने मिलकर के फाइनेंस किया है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं। डायमंड क्वाड्रिलेटरल, जैसे नेशनल हाईवेज का गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है जो कि इंडिया की फोर मेगा सिटीज़ को कनेक्ट करता है, उसी प्रकार अब Railway नेटवर्क भी इन फोर मेगा सिटीज़ को कनेक्ट करेगा। And the cities are Delhi, Mumbai, Kolkata and Chennai. Another important project is bullet train project जो जापान की मदद से बन रहा है। ये मुंबई अहमदाबाद के बीच में एक हाई स्पीड रेल कॉरिडोर होगा। Another one is Delhi Varanasi high speed rail corridor and the last one is Chennai Bangalore Mysore high speed rail corridor. Next question, इनमें से किसे गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के चेयरमैन और एमडी के रूप में अपॉइंट किया गया है? The answer is B Brajesh Kumar Upadhyay. Goa Shipyard Limited GSL एक Indian government owned ship building company है। ये लोकेटेड है Vasco da Gama Goa, which is on the west coast of India. इसकी स्थापना हुई थी 1957 में जब गोवा पे पोर्टुगीज़ की कॉलोनियल गवर्नमेंट थी। पर जब 1961 में गोवा का इंडिया में एनेक्सेशन हुआ है उसके बाद से इस कंपनी का काम है to manufacture warships for the Indian Navy and Indian Coast Guard. Next question, इनमें से किस तारीख को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ऑब्जर्व किया जाता है? The answer is C eleventh July. Population का मतलब है number of people living in an area. Population किसी भी कंट्री के लिए बून और बेन दोनों ही हो सकती है। अगर पॉपुलेशन एक सीमा तक है, एनवायरमेंटली सस्टेनेबल है, तो पॉपुलेशन किसी भी कंट्री की इकोनॉमी को सक्सेसफुल बना सकती है। बट अगर पॉपुलेशन किसी कंट्री के रिसोर्सेज से ज़्यादा है तो पॉपुलेशन अपनी ही कंट्री की पॉलिटिक्स और इकोनॉमी पे बर्डन बन जाती है।
इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है ताकि लोग नेचर के स्टेडी डेवलपमेंट पे पॉपुलेशन ग्रोथ के नेगेटिव इम्पैक्ट को समझें। इस साल की थीम है a world of 8 billion towards a resilient future for all, harnessing opportunities and ensuring rights and choices for all. World of 8 million का मतलब है इस साल के अंत तक पूरे विश्व की पॉपुलेशन होगी 8 billion. And as per United Nations data India की पॉपुलेशन है 1.39 बिलियन। पॉपुलेशन की स्टडी को डेमोग्राफी कहते हैं और जो पर्सन ये स्टडी करता है उसे डेमोग्राफर कहा जाता है। थॉमस माल्थस एक महान इंग्लिश इकोनॉमिस्ट और डेमोग्राफर थे जिन्होंने एक थ्योरी दी थी जिसका नाम है मैल्थसियन कैटास्ट्रॉफ और पॉपुलेशन ट्रैप। उनका कहना है कि पॉपुलेशन ग्रोथ होती है एक्सपोनेंशियल और वहीं एनवायरनमेंट, रिसोर्सेज और फूड सप्लाई की ग्रोथ होती है लीनियर। मतलब ओवर द ईयर्स पॉपुलेशन की ग्रोथ रिसोर्सेज से ज़्यादा होगी, जिसकी वजह से लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग डिक्लाइन होगा और बहुत सारे लोगों को भूखे पेट रहना पड़ सकता है और इस वजह से उनकी मृत्यु भी हो सकती है। इसीलिए चाइना वन चाइल्ड पॉलिसी लाया था, इसीलिए इंडिया भी फोकस करती है ओनली वन और टू चाइल्ड पॉलिसी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस तारीख को इंटरनेशनल मलाला डे ऑब्जर्व किया जाता है? The answer is A twelfth July. Malala Yousafzai एक लड़की का नाम है जो कि पाकिस्तान की रहने वाली है। 12 जुलाई को उनका जन्म दिवस होता है, इसलिए 12 जुलाई को मलाला डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। जानते हैं why this girl is so important? ये एक यंग एक्टिविस्ट थी जिन्हें सिर्फ 17 साल की उम्र में नोबेल पीस प्राइज़ मिला था, बिकॉज उन्होंने बच्चों की शिक्षा और बच्चों के राइट्स पे बहुत ध्यान दिया, उनके हक के लिए लड़ाई लड़ी, जिसकी वजह से 2012 में उन्हें तालिबानियों से गोली भी खानी पड़ी थी। वो मरते मरते बची हैं। मलाला बिलोंग करती हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के स्वात ज़िले से, जहाँ पे पाकिस्तानी तालिबानियों ने लड़कियों की पढ़ाई को बैन कर रखा था। मलाला ने उनके खिलाफ आवाज़ उठाई and she became the youngest activist of this world. United Nations ने इस तारीख को डेजिग्नेट किया है उन सभी यंग महिलाओं को ऑनर करने के लिए जो फीमेल एजुकेशन की प्रवक्ता बनती हैं, उसको प्रमोट करती हैं, एडवोकेट करती हैं। साथ ही ये दिन एक अपॉर्चुनिटी है जिसके ज़रिए यूनाइटेड नेशंस सभी वर्ल्ड लीडर्स को अपील करता है कि वो अपने कंट्रीज़ में हर बच्चे की एजुकेशन को फ्री और कंपलसरी बना दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस तारीख को national fish farmers day observe किया जाता है? The answer is A tenth July. इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है ये दिखाने के लिए कि जो फिशरमैन्स हैं, फिशर फोक है, फिश फार्मर्स हैं और जो भी फिशिंग इंडस्ट्री के कंसर्न स्टेक होल्डर्स हैं, उनकी पूरी कंट्री में एकजुटता है, एकता है। Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Government of India इस साल sixty fifth National Fish Farmers Day observe कर रहे हैं और ये इवेंट वर्चुअली किया जा रहा है at National Fisheries Development Board Hyderabad में। फिशिंग इंडिया में एक मेजर इंडस्ट्री है, ये लगभग साढ़े चौदह मिलियन लोगों को रोज़गार देता है। एक्वाकल्चर में इंडिया की रैंक है सेकंड, वहीं फिशरीज प्रोडक्शन में थर्ड रैंक है। इंडिया के टोटल जीडीपी में फिशरीज का कंट्रीब्यूशन है 1.07%, which is a significant figure.
नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया की नई पार्लियामेंट पे जो नेशनल एम्बलम बनाया गया है वो इनमें से किस तत्व से बना है? The answer is B bronze. आप सभी को पता होगा इस साल हम हमारी आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ मना रहे हैं, आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। इसी के उपलक्ष्य में इंडिया की पार्लियामेंट को भी रेनोवेट किया जा रहा है। तो ये जो नई संसद भवन तैयार होगी इसको क्राउन करेगा हमारा नेशनल एम्बलम। जानते हैं डिटेल्स। न्यू पार्लियामेंट हाउस को बना रहा है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड और इस नेशनल एम्बलम को बनाया गया है आर्टिस्ट सुनील देवरे द्वारा। 11 जुलाई को जब हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस नेशनल एम्बलम को अनवेल किया तो बहुत सारे अपोजिशन लीडर्स और एक्टिविस्ट नाराज़ हुए। उन्होंने जब इस प्रतीक को देखा तो उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि बहुत ही एग्रेसिव और मस्कुलर एम्बलम है, जबकि जो ओरिजिनल एम्बलम है वो काफ़ी ग्रेसफुल और कॉन्फिडेंट है। बट आर्टिस्ट का ऐसा कहना है लायंस की स्केल, डायमेंशंस और एंगल ऑफ व्यू बदलने के कारण वो इस प्रकार दिख रहे हैं, otherwise they are just the same. ये स्कल्पचर कुछ 21 फुट हाई और यू कैन से 6.5 मीटर लंबा है। इसका वजन है 950 किलोग्राम यानी कि लगभग 10 टन। ये न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग की सेंट्रल फोयर बिल्डिंग के ऊपर बनाया गया है। इस स्टैचू का जो बेस स्ट्रक्चर है उसका भी कुछ 650 किलो वजन है। सबसे पहले जानते हैं कि नेशनल एम्बलम हमारे देश का है क्या। अशोक पिलर की जो एशियाटिक लायंस हैं उनको नेशनल एम्बलम के रूप में अडेप्ट किया गया है। इसे अडॉप्ट किया गया था 26 जनवरी 1950 में। ग्रेट मौर्यन एम्पायर के रूलर अशोक ने उत्तर प्रदेश के सारनाथ जिले में एक अशोका पिलर बनाया था और उसके ऊपर ये चार लाइन्स बनाए थे जो कि चारों दिशाओं में देखते हैं और अपनी बैक से आपस में जुड़े हुए हैं। ये चार लाइन्स रिप्रेजेंट करते हैं courage, pride, power and confidence. In lines के नीचे हमारे देश का मोटो लिखा गया है सत्यमेव जयते, यानी सत्य की ही जीत होती है। ये मोटो इसको भी बोरो किया गया है फ्रॉम द मुंडक उपनिषद और इसे देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा गया है। आज़ादी के बाद नेशनल एम्बलम बनाने का कार्य नंदलाल बोस को दिया गया था और उन्होंने अपने स्टूडेंट दीनानाथ भार्गव द्वारा ये थ्री डी नेशनल एम्बलम तैयार करवाया। So all these details are very important from any exam point of view, from any interview point of view. So please इन सभी को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिकेट की हिस्ट्री में कौन ऐसा पहला कप्तान बना है जिसने लगातार 13 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस जीते हैं? The answer is B Rohit Sharma. Rohit Sharma Indian cricket team के कप्तान हैं in all the 3 formats. India ने रिकॉर्ड बनाया है साउथैम्पटन के फर्स्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो कि इंडिया और इंग्लैंड के बीच हो रहा था। It is a 3 match series. इस मैच से पहले इंडिया ने सीरीज जीती है न्यूजीलैंड, वेस्ट इंडीज़ और श्रीलंका से और अब इंग्लैंड का नंबर है। रोहित शर्मा को हिटमैन के नाम से भी जाना जाता है। वो नागपुर से हैं। वो आईपीएल में मुंबई इंडियंस टीम के कैप्टन हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के वो ऑफिशियल रैनो एम्बेसडर हैं। इनके नाम कुछ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स भी है, like he is the highest individual score 264 in a one day international match और इकलौते ऐसे प्लेयर है जिन्होंने 3 डबल सेंचुरीज स्कोर की है इन वन डे इंटरनेशनल्स। इन्हें 2 नेशनल ऑनर्स मिल चुके हैं, Arjun award in 2015 and major Dhyanchand Khel Ratna in 2020।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस सिटी को टाइम्स मैगजीन के वर्ल्ड्स ग्रेटेस्ट प्लेसेस ऑफ 2022 में फीचर किया गया है? The answer is D, both A and C, that means Ahmedabad and Kerala. Times magazine का मानना है कि एनवायरनमेंट और ह्यूमन कनेक्शन को समझा जा सकता है थ्रू ट्रैवल, इसीलिए उन्होंने 50 एक्स्ट्राऑर्डिनरी डेस्टिनेशंस की लिस्ट तैयार की है, जिसमें इंडिया की सदर्न स्टेट केरल और गुजरात की कैपिटल अहमदाबाद को भी जगह मिली है। ये दोनों ही प्लेसेस काफ़ी टूरिस्ट को अट्रैक्ट करती है, both from India as well as abroad. Kerala is famous for beaches and backwaters. वहीं अहमदाबाद में लोग आते हैं to visit the Sabarmati river front and Gandhi Ashram. Next question, World Economic Forum के global gender gap index 2022 report में इंडिया की रैंक क्या है? The answer is C 135। Global gender gap index measure करता है जेंडर इक्वालिटी को। ये मेजर करता है कि मेल्स और फीमेल्स में क्या गैप है in terms of accessibility to resources and opportunities in any country, बजाय इसके कि किसी भी कंट्री में कितने रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटीज़ हैं। इंडेक्स जानना चाहता है कि महिलाओं और पुरुषों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ और रिसोर्सेज कितने हैं। इंडेक्स 146 कंट्रीज़ को रैंक करता है। इसमें इंडिया की रैंक है 135, विच इज़ वेरी पुअर। और इसी इंडेक्स के health and survival sub index में इंडिया की रैंक है 146। इस इंडेक्स को टॉप किया है आइसलैंड, अगेन अ नॉर्वेजियन कंट्री, और वर्स्ट परफॉर्मिंग कंट्री है अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा राज्य ऐसा पहला राज्य बना है जिसने सेंटर की न्यू एजुकेशन पॉलिसी को प्री प्राइमरी लेवल पे इम्प्लीमेंट किया है? The answer is B Uttarakhand. Uttarakhand के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी। उन्होंने पूरे उत्तराखंड में आंगनवाड़ी सेंटर्स में बाल वाटिकास को इनॉग्रेट किया है, जहाँ पे इस नई एजुकेशन पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया जाएगा to strengthen the pre primary education system. इससे पहले इंडिया में चलता था Macaulay system of education. Thomas Babington Macaulay को फादर ऑफ इंडियन एजुकेशन भी कहा जाता है। आज़ादी से पहले like in eighteen fifties he was the governor general in council, और उनका यही मानना था कि इंडिया की स्कूल्स में English should be the medium of instruction. Indians को साइंस और वेस्टर्न लाइक यूरोपियन लिटरेचर सिखाना चाहिए। वो इंडिया की ट्रेडिशनल लर्निंग को बहुत ही पुअर मानते थे in comparison to European learning, जिन्होंने इंडियन एजुकेशन सिस्टम को डिस्टॉर्ट भी किया है। इसीलिए न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लाया गया है, जो कि एक चॉइस बेस्ड एजुकेशन सिस्टम है। इस सिस्टम में बच्चे अपनी पसंदीदा सब्जेक्ट को अपनी पसंदीदा भाषा में पढ़ सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस तारीख को world paper bag day observe किया जाता है? The answer is C twelfth July. इस डे को ऑब्जर्व करने के पीछे मकसद है लोगों में जागरूकता लाना कि they should use paper bags instead of plastic bags. मैंने आपको एक दो हफ्ते पहले वाले वीडियो में भी बताया था कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक को रिप्लेस कर दिया जाना चाहिए by using paper bags, because जो प्लास्टिक बैग्स हैं वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, वो लैंडफिल्स में डिकम्पोज नहीं होते हैं, उनकी वजह से एनवायरनमेंट और लोगों को दोनों को ही बहुत हार्म होता है।
तो पेपर बैग डे की थीम है if you are fantastic do something dramatic to cut the plastic, use paper bag. Question, इनमें से किसे जापान का order of the rising sun award मिला है? The answer is D Narayanan Kumar. Government of Japan ने order of the rising sun gold and silver star का अवार्ड दिया है सनमार ग्रुप के वाइस प्रेसिडेंट नारायणन कुमार को, बिकॉज इन्होंने जापान और इंडिया के इकोनॉमिक रिलेशंस को काफ़ी मजबूती दी है। He heads the Indo Japan chamber of commerce and industry. ये सी आई आई के भी प्रेसिडेंट रह चुके हैं and he was among the spring 2022 imperial decorations recipients. Next question, इनमें से किसे RailTel corporation of India limited के चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है? The answer is A Sanjay Kumar. RailTel नाम से आपको समझ में आना चाहिए, कुछ टेलीकम्युनिकेशन से रिलेटेड है। रेलवेज अपने कम्युनिकेशंस के लिए अब तक बी एस एन एल पर डिपेंडेंट रहा है, बट सितंबर 2000 में जब रेलटेल की स्थापना हो गई थी तब इंडियन रेलवेज को भी एक ऑप्शन मिला जो कि train control operation and safety system को मॉडर्नाइज करेगा। RailTel corporation of India limited एक इंडियन पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जिसका फोकस है to provide broadband and VPN services. इसका ऑब्जेक्टिव है to create a nation wide broadband telecom and multimedia network. इसका ओनर है Indian railways, ministry of railways, government of India. Next question, इनमें से किसे father of internet in India के नाम से जाना जाता है? The answer is A Brijendra Kumar Singhal. Brijendra Singhal VSNL that is Videsh Sanchar Nigam limited के पूर्व चेयरमैन थे और हाल ही में 9 जुलाई 2022 में उनका निधन हो गया आफ्टर प्रोलोंग्ड इलनेस। उन्हें अनऑफिशियली बुलडोज़र के नाम से भी जाना जाता था बिकॉज वो किसी भी प्रकार के एडमिनिस्ट्रेटिव रोड ब्लॉक्स को ओवरकम कर जाते थे। उन्होंने इंडिया में इंटरनेट को इंट्रोड्यूस किया 1995 में। उसके बाद इंडिया में पोर्नोग्राफी काफ़ी हद तक बढ़ गई, इसलिए उन्हें ब्लेम किया जाता था कि उनकी वजह से ये सब हो रहा है। बट ही सेड उन्होंने इंटरनेट दिया है, उन्होंने किस लिए दिया है ये लोगों को डिसाइड करना है, लोगों को उसे अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए यूज़ करना है या गलत कामों के लिए यूज़ करना है। तो Brijendra K Singhal is the father of internet in India, but world में फादर ऑफ इंटरनेट के नाम से जाना जाता है कर्फ को। He is the co designer of the T C P I P protocols and the architecture of the internet. पहली बार हमें किसी आविष्कार की मदर का नाम भी पता चला है। इंटरनेट की मदर है रेडिया पर्लमैन, जिन्होंने स्पैनिंग ट्री एल्गोरिदम और स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल एसटीपी को इन्वेंट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस तारीख को नेशनल स्टूडेंट्स डे ऑब्जर्व किया जाता है in India? The answer is C ninth July. India में नाइन्थ जुलाई 1949 में स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की स्थापना हुई थी। इसके आइडियल्स फॉलो करते हैं स्वामी विवेकानंद को और इसको बनाया गया है स्टूडेंट एक्टिविज्म को बढ़ाने के लिए। इसका मकसद है एजुकेशन में पॉजिटिव और मीनिंगफुल चेंजेस लाना along with the same changes in the minds and thoughts of educational fraternity like students, teacher and society. ABVP world की लार्जेस्ट स्टूडेंट बॉडी है। ये स्टूडेंट पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व है और इसके इलेक्शन भी काफ़ी धूमधाम से किए जाते हैं। वर्ल्ड का स्टूडेंट्स डे मनाया जाता है फिफ्टींथ अक्टूबर को, which is the birth date of Indian president APJ Abdul Kalam.
नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस तारीख को world youth skills day observe किया जाता है? The answer is B fifteenth July. According to United Nations, world youth skills day का ऑब्जेक्टिव है यंग जनरेशन, यंग पीपल को इक्विप करना, उनको स्किल्स देना for employment, decent work and entrepreneurship, और इसी सब की स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस को सेलिब्रेट करना। इस साल की थीम है transforming youth skills for the future. India की पॉपुलेशन है 1.4 बिलियन और इसका बहुत बड़ा हिस्सा is under the age of 24। तो ज़रूरत है इस यंग पॉपुलेशन को एम्प्लॉयबल स्किल्स से इक्विप करना ताकि इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ा सके, आगे ले जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस तारीख को national plastic surgery day observe किया जाता है? The answer is B fifteenth July. National plastic surgery day का आइडिया सबसे पहले दिया था डॉक्टर एस राजा सभापति ने, who is the president of association of plastic surgeons of India. उनका कहना है कि प्लास्टिक सर्जरी का ओरिजिन इंडिया से हुआ है, फ्रॉम द सुश्रुत, जो कि प्लास्टिक सर्जरी के फाउंडर थे। आप लोगों ने सुना होगा चरक एंड सुश्रुत। इंडिया का नेशनल प्लास्टिक सर्जरी डे को वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे के रूप में कंसेप्चुलाइज किया जा रहा है। एम्स का burn and plastic surgery department APSI Sushruta film festival host करने जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस कंपनी ने इंडिया में पहली बार लिथियम आयन सेल को डेवलप किया है? The answer is D Ola electric. Ola electric एक Bangalore based two wheeler maker है। इनके चेन्नई बेस्ड गीगा फैक्ट्री में 2023 से इस सेल का मास प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा and the cell is N M C 2170। इस सेल में कुछ स्पेसिफिक केमिकल्स और मटेरियल्स यूज़ किए जाएंगे जो उतनी ही स्पेस में ज़्यादा एनर्जी को पैक कर देंगे और इसकी ओवरऑल लाइफ साइकिल को इम्प्रूव करेंगे। लिथियम आयन बैटरीज का यूज़ होता है electronics, toys, headphones, power tools, appliances, electric vehicles, electrical energy storage system सभी में, एंड दीज आर रिचार्जेबल। देखते हैं आखिरी सवाल, इनमें से किसने गिजों चेस मास्टर्स इवेंट जीता है? The answer is C D Gukesh. Gijón is a city in space. Dommaraju Gukesh is from India. ये एक चेस प्लेयर है और इंडियन हिस्ट्री में थर्ड यंगेस्ट पर्सन है जिन्होंने ग्रैंड मास्टर के टाइटल के लिए क्वालिफाई किया था, जो उन्हें एफ आई डी ई ने 2019 में अवार्ड कर दिया। So students, that is the end. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Keep learning, keep revising. Thank you.
तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता रहे जो हेल्प करे आपको आपकी एग्ज़ाम प्रेप में, तो सर्कल में जो गामा का लोगो दिख रहा है उसको क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.